नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने बहुत ही शानदार केस लेके आया हूँ। ये देखिए, ये जो भैंस दिखाई दे रही है इसके साथ में बहुत ही दर्दनाक हादसा हुआ है। ये देखिए किस कंडीशन में पड़ी है, तो इसके बारे में मैं पूरी जानकारी देने वाला हूँ। आप video को स्किप करके ना देखिए, video को पूरा देखिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन दबा ले। video पसंद आए तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। देखिए इसके शरीर पे मैं आपको बता देता हूँ किस तरह का सूजन आ रहा है। देखिए पूरे शरीर पे सूजन है। पैर देखिए इसके किस तरीके से मुड़े हुए हैं। ये देखिए गुदा द्वार भी पूरे सूजन है। ये देखिए इस गुदा द्वार को देखिए आप, और इसके दोनों पैरों के पास में देखिए किस तरीके से सूजन आ रही है। देखिए इसके कंधे देखिए, इस कंडीशन में भैंस पड़ी हुई है। और ये देखिए जहाँ गिरी हुई है वहाँ नदी है। यह बहुत ही ऊंचाई से गिरी है, पहाड़ से गिरी है। पशु मालिक का कहना है कि ऊपर पहाड़ पे चरने आई थी, वहाँ से गिरते गिरते पानी में आ गिरी, जिससे इसकी यह कंडीशन हो गई। ये देखिए बहुत ही दर्दनाक हादसा हुआ है इसके साथ में, बहुत ही ज़्यादा दयनीय कंडीशन हो गई है। भैंस खड़े होने में असमर्थ हो गई है, चलने में असमर्थ हो गई है, एक जगह पड़ी है, इसको खड़ा करने की कोशिश की गई है पर पशु बिल्कुल भी खड़ा नहीं हो पा रहा है। देखिए सूजन भी देखिए आप, बहुत ही ज़्यादा सूजन आ रहा है, गुदा मार्ग में बहुत ज़्यादा सूजन है। इसके बाद देखिए बहुत ही ज़्यादा सूजन आ रहा है, पशु बेचैन है, चारा पानी बंद कर दिया है और बिल्कुल ही खड़े होने में असमर्थ है। देखिए जब भी हमें ऐसे केस मिले हमें केस हिस्ट्री लेना बहुत ज़रूरी है। यदि हम सही से पशु की केस हिस्ट्री ले लेते हैं, सही से ट्रीटमेंट कर लेते हैं, तो हम पशु को लगभग बचा लेते हैं। यदि हम सही से ट्रीटमेंट नहीं कर पाते हैं तो पशु ठीक नहीं हो पाता है और पशु मालिक की भी समस्या ठीक नहीं होती है और पशु की भी समस्या ठीक नहीं होती है। यदि हम ऐसे केस जब भी देखने जाएं, सही से डायग्नोज करना बहुत ज़रूरी है, सही से ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी है। हमें इसका क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, यह सारी जानकारी मैं आपको इस video में बताने वाला हूं, तो आप video को पूरा देखिए। ये देखिए पशु बहुत ही ज़्यादा बेचैन है, एक जगह पड़ा हुआ है, एक पैर इसका इस तरफ निकला हुआ है। ये देखिए पूरे शरीर में सूजन है, पशु बिल्कुल जहाँ मिट्टी है, कीचड़ है, कीचड़ में धंसा हुआ पड़ा हुआ है। लोगों ने इसको निकालने की कोशिश की गई है पर निकालने में नाकाम रहे। ये देखिए मैं आपको बता देता हूँ ये कितनी ऊंचाई से गिरी है, यह भी आपको मैं बताने वाला हूँ। पहाड़ से गिरी हुई है, बहुत ज़्यादा ऊंचाई से गिरते गिरते ये पानी में आ गिरी है। बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा होगा इसको, बहुत ज़्यादा सूजन है, अकड़न आ जाती है। ऐसे केस हमें जब भी मिले हमें सही से इसका डायग्नोस करने के बाद हमें सही से ट्रीटमेंट करना है। और यदि हम सही से ट्रीटमेंट कर लेते हैं तो पशुओं के दर्द सूजन से हम आराम मिल जाएगा। मैं आपको ट्रीटमेंट बता देता हूँ। ट्रीटमेंट के रूप में मैं आपको ये इंजेक्शन बता रहा हूँ। इस तरीके के इंजेक्शन हमें लगाने हैं। यदि हमें ट्रीटमेंट कर लेते हैं तो पशुओं को बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा।
ऐसे केस का ट्रीटमेंट हमें लगातार तीन दिन तक करना है। यदि हमें तीन दिन तक ट्रीटमेंट कर लेते हैं तो पशु पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा, पशु को किसी तरह की सूजन नहीं रहेगी। इसमें ऊपर से गिरने में पशुओं की हड्डियों में भी दिक्कत आती है, पशुओं को चोट भी आती है, मोच भी आती है, तो हम उससे बहुत जल्दी पशुओं को आराम मिल जाएगा। देखिए इंजेक्शन के रूप में मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम सीपीएम, ये देखिए क्लोरफेरामाइन का इंजेक्शन एंटी एलर्जिक है, ये हम 10 एम एल लगा रहे हैं। ये देखिए एंटी एलर्जी के रूप में हम सीपीएम का उपयोग करेंगे। ये देखिए मैं आपको बता देता हूँ, सीपीएम टेन एम एल हम इंट्रामस्कुलर रूट से लगाएंगे। ये देखिए पशु बिल्कुल आराम से बैठा है, किसी भी तरह की बांधने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है पशु को। इस कंडीशन में पशु गिरा हुआ है, पशु बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब हुई है उसकी। ये देखिए उस तरफ मैं आपको दिखा देता हूँ, ये नदी दिखाई दे रही है, इसमें पशु ऊंचाई से गिरा है। मैं आपको थोड़ी देर में वो भी बताने वाला हूँ पशु कितनी ऊंचाई से गिरा हुआ है। सबसे पहले हमने सीपीएम लगाया है इसको इंट्रामस्कुलर रूट से। ये देखिए उसके बाद सिरिंज को अच्छे साफ पानी से धोना है, उसके बाद ही हमें दूसरा इंजेक्शन का उपयोग करना है। देखिए दूसरे इंजेक्शन के रूप में दर्द, सूजन, अकड़न और इसके लिए हम निमोसुलाइड प्लस पैरासीटामोल का इंजेक्शन उपयोग करेंगे। बहुत बढ़िया रिजल्ट है। इसको हम 15 M L I M route से लगाएंगे। ये देखिए इस सूजन में, दर्द में, अकड़न में पशु ऊपर से गिरा हुआ है, बहुत ज़्यादा सूजन है, बहुत ज़्यादा दर्द है, तो हम इसमें निमोसुलाइड प्लस पैरासीटामोल का इंजेक्शन लेंगे। इसका रिजल्ट बहुत बढ़िया है, बहुत जल्दी पशु को आराम मिल जाता है, तो इसलिए हम इसका उपयोग करेंगे। तो निमोसुलाइड प्लस पैरासीटामोल को हम लगाएंगे। ये देखिए इसको भी हम I am route से लगाएंगे, इंट्रामस्कुलर रूट से लगाएंगे और ये बिल्कुल हम आराम से लगाएंगे। ये देखिए ये हमने लगा दिया। उसके बाद सिरिंज को अच्छे साफ पानी से धोना है, हमें ये विशेष ध्यान रखना है। इस तरीके से धोने के बाद देखिए अगला इंजेक्शन हम न्यूरोकाइंड प्लस, ये देखिए न्यूरोकाइंड प्लस लेंगे। यह हम 20 एम एल ले रहे हैं। पशु खड़े होने में असमर्थ हो गया है, पूरी तरीके से बैठा हुआ है, बहुत ज़्यादा ऊंचाई से गिरा हुआ है, इसलिए पशु को बहुत ज़्यादा सूजन है, बहुत ज़्यादा अकड़न है, खड़े होने में दिक्कत आ रही है, इसलिए यदि हमें लगा देते हैं तो ये पशुओं को एनर्जी देगा, इसलिए हम इसका उपयोग करेंगे। इसमें विटामिन भी पाए जाते हैं, मेकोबेलामिन भी पाया जाता है, मिनरल भी पाए जाते हैं। ये देखिए मैं आपको ऊंचाई बता देता हूँ, इतनी ऊंचाई से पशु मालिक का कहना है कि गिरते गिरते पशु पानी में आ गिरा है। देखिए इस तरीके से। फिर अगला इंजेक्शन हम न्यूरोकाइंड प्लस, ये भी हम I am route से लगा रहे हैं, ये भी हम I am route से लगा रहे हैं। ये देखिए पशु बिल्कुल शांत बैठा हुआ है, किसी भी तरह की हलचल नहीं कर रहा है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा दिक्कत है। इसके पैर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इतनी ऊंचाई से पशु गिरा हुआ है, पहाड़ से गिरा हुआ है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ऊंचाई से गिरते गिरते पानी में आ गिरा है। ये नज़ारा पशु मालिक ने बताया है कि पशु यहाँ से गिरा हुआ है और यहाँ आके गिरा है। ये देखिए ये सारी समस्या जब ऊंचाई से पशु गिरता है तो उस कंडीशन में होती है। ये देखिए अगला इंजेक्शन मैं आपको बता देता हूँ, टोनोफास्पेन ले रहे हैं हम।
टोनोफास्पेन बहुत ही बढ़िया रिजल्ट रहता है। ऐसे कंडीशन में पशु खड़ा नहीं हो पाता है, बैठ जाता है। उस कंडीशन में यदि हम टोनोफास्पेन का उपयोग करते हैं तो पशु को बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। इसका भी हम पंद्रह एम एल उपयोग कर रहे हैं टोनोफास्पेन का। ये ट्रीटमेंट हमें लगातार तीन से चार दिन लगाना है, उसके बाद पशुओं को बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा, पशु खड़ा हो जाएगा और पशु को किसी भी तरह की दर्द, सूजन, अकड़न नहीं रहेगी। ये देखिए, अगला इंजेक्शन हम मैं आपको बता देता हूँ, टोनोफास्पेन। यह भी हम I am root से लगा रहे हैं और बिल्कुल चारों इंजेक्शन हमने I am root से लगाए हैं। ये देखिए, पशु को ज़्यादा कंडीशन यदि ख़राब होती है तो हम ड्रिप भी लगा सकते हैं। ड्रिप में हम दो तीन इंजेक्शन ज़्यादा भी लगा सकते हैं, इसलिए हमने चार ही इंजेक्शन लगाए हैं। ये देखिए, और अगला इंजेक्शन हम एक और लगा रहे हैं, इसमें सेफ्ट्रिएक्सोन तीन ग्राम। पशु को सूजन ज़्यादा होने की कंडीशन में हमें एंटीबायोटिक देना बहुत ही ज़रूरी है। ये देखिए, हमने अगला इंजेक्शन सेफ्ट्रिएक्सोन तीन ग्राम, यह भी हम I am root से लगाएंगे, यह भी हमने इंट्रामस्कुलर रूट से लगाया है। इस तरीके से हमने पांच इंजेक्शन लगाए हैं। यदि हम ये ट्रीटमेंट लगातार तीन से चार दिन और कंडीशन के हिसाब से हम पाँच दिन तक भी दे सकते हैं। यदि हमने ये ट्रीटमेंट कर लिया तो हम पशुओं को ठीक कर लेंगे। यह ट्रीटमेंट यदि हम कर लेते हैं तो पशु को बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा, पशु बहुत जल्दी रिकवर हो जाएगा और पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। धन्यवाद।